फ्रेंड्स, मैं सुषमा को heart welcome to my channel knitting lesson. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सा बर्फ़ी शेप का डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको ये डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को आप जेंट्स, लेडीज़ और बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको 10 के मल्टीपल फंदे लेकर के दो फंदे एक्स्ट्रा रखने होंगे, तो ये डिज़ाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। अब 10 के मल्टीपल देखिए, पहले आप 10 फंदे गिन लीजिए, फिर से 10, फिर से 10, इस तरह से करते हुए लास्ट में आपके दो फंदे रहने चाहिए। ये डिज़ाइन हमारा सीधी साइड से शुरू होता है और 14 सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। तो बॉर्डर के बाद अगर किसी प्रोजेक्ट पर आपको फंदे बढ़ाने हों तो आप उल्टी सिलाई से फंदे बढ़ा लीजिए, सीधी सिलाई से हमारा ये डिज़ाइन शुरू हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं कि ये कैसे बनाया गया है। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने 22 फंदे लिए हुए हैं, 10 दूनी 20 और उसमें दो फंदे एक्स्ट्रा। फंदे डालने के बाद एक सिलाई सीधी साइड से और एक सिलाई उल्टी साइड से मैंने उल्टी बनाकर कंप्लीट की हुई है। डिजाइन की ये पहली सिलाई है, तो ध्यान दीजिए, दो फंदे उल्टे। पहला फंदा आप उतार भी सकती हैं और बना भी सकती हैं। ये देखिए, दो फंदे उल्टे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ रहे, इस फंदे को लेंगे और इस तरह से पलट के इसको सीधा कर देंगे। पीछे की साइड से दो फंदे में सिलाई डाल के धागा अपनी तरफ रहे और दो फंदे का एक फंदा सीधा बना देंगे। तो ये देखिए, यहाँ हमने दो का एक किया तो जाली से फंदा वापस बढ़ गया। अब छह फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। फिर धागा अपनी तरफ कीजिए और दो फंदे उल्टे, एक और ये दो। धागा अपनी तरफ रहे, इस फंदे को लेंगे, पलट के इसको सीधा कर देंगे। पीछे की साइड से सिलाई डाल के धागा अपनी तरफ रहे और दो फंदे का एक फंदा सीधा बना देंगे। ये देखिए, यहाँ हमने दो का एक किया तो यहाँ फंदा वापस पड़ गया। अब इसके आगे छह फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। अब धागा अपनी तरफ कीजिए और दो फंदे उल्टे। आगे आपके जितने भी फंदे हों आपने इस डिजाइन को इसी तरह से रिपीट करते जाना है। पहली सिलाई कंप्लीट हो चुकी है। अब आ जाएगा इसकी दूसरी सिलाई और उल्टी सिलाई पर। उल्टी सिलाई इस डिजाइन में हर बार पूरी उल्टी बनेगी। तो देखिए, धागा अपनी तरफ कीजिए और उल्टी सिलाई को पूरा उल्टा उल्टा बना लीजिए। तीसरी सिलाई है और सीधी साइड है। तीसरी सिलाई पर आप ध्यान दीजिए फ्रेंड, देखिए दो फंदे ये उल्टे, एक और ये दो।
दो फंदे उल्टे बनाने के बाद अब आप इस धागे को पीछे कर लीजिएगा। और ये देखिए, ये जो हमारा जाली से फंदा बना था, इसे आप सीधा बनाइए। ये देखिए, इस फंदे को सीधा बनाने के बाद फिर से आप इस धागे को अपनी तरफ़ ले आइएगा। इस फंदे को लेंगे, पलट के इसको सीधा कर देंगे। धागा अपनी तरफ़ है और पीछे की साइड से दो फंदे में सिलाई डाल के दो फंदे का एक फंदा सीधा बना देंगे। तो देखिए, यहाँ पर हमने दो का एक किया तो जाली से यहाँ पर फंदा वापस बढ़ा लिया। अब पाँच फंदे सीधे, देखिए, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। धागा अपनी तरफ़ कीजिए और दो फंदे उल्टे, एक और ये दो। फिर से धागा पीछे कीजिए और ये जो हमने जाली से फंदा बनाया इसे सीधा बना देंगे। तो देखिए एक फंदा हो गया। धागा अपनी तरफ़ कीजिए, इस फंदे को लेंगे, पलट के इसको सीधा कर देंगे। धागा अपनी तरफ़ रहे, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक फंदा बना देंगे। अब पाँच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। धागा अपनी तरफ़ कीजिए और लास्ट के दो फंदे उल्टे। तीन सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई हैं। अब आ जाइएगा इसकी चौथी सिलाई और उल्टी सिलाई पर। तो चौथी सिलाई को आप पूरा उल्टा उल्टा बना लीजिए। पांचवी सिलाई है और सीधी साइड है, तो पांचवी सिलाई देखिएगा फ्रेंड्स, दो फंदे ये उल्टे, एक और ये दो। अब आप धागा पीछे कीजिए और दो फंदे सीधे बनाइए। देखिए एक और ये जाली वाला दो। धागा अपनी तरफ कीजिए और इस फंदे को इस तरह से लेंगे, पलट के इसको सीधा कर देंगे। पीछे की साइड से दो फंदे में सिलाई डाल के धागा अपनी तरफ है और दो फंदे का एक फंदा सीधा बना देंगे। तो देखिए दो का एक यहाँ किया तो पहले हमने जाली से फंदा बढ़ा लिया। अब चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। धागा अपनी तरफ कीजिए और दो फंदे उल्टे, एक और ये दो। धागा पीछे, ये देखिए एक और ये दो। दो फंदे सीधे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ कीजिए, इस फंदे को लेंगे, पलट के इसको सीधा कर देंगे। पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक फंदा सीधा। अब चार सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। धागा अपनी तरफ़ कीजिए और लास्ट के दो फंदे उल्टे। पाँच सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई हैं। अब आ जाएगा इसकी छठी सिलाई पर। छठी सिलाई उल्टी साइड से पूरी उल्टी बनेगी। छह सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आ जाएगा इसकी सातवीं सिलाई और सीधी साइड पर। सातवीं सिलाई पर देखिए, दो फंदे ये उल्टे, एक और ये दो। अब आप धागा पीछे कीजिए और तीन फंदे सीधे। देखिए, एक, दो और ये तीन। अब धागा अपनी तरफ़ कीजिए और इस फंदे को इस तरह से लेंगे, पलट के इसको सीधा कर देंगे। पीछे की साइड से सिलाई डाल के धागा अपनी तरफ़ है और दो फंदे का एक कर देंगे। यहाँ हमने दो का एक किया तो यहाँ जाली से फंदा बढ़ा लिया। अब तीन फंदे सीधे, देखिए एक, दो और ये तीन। धागा अपनी तरफ़ कीजिए और दो फंदे उल्टे। फिर से धागा पीछे कीजिए और तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। अब धागा अपनी तरफ़ कीजिए, इस फंदे को लेंगे, पलट के इसको सीधा कर देंगे। धागा अपनी तरफ़ है, पीछे की साइड से दो फंदे में सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। यहाँ फंदा घटाया तो यहाँ जाली से बढ़ गया। अब तीन सीधे, देखिए एक, दो और ये तीन। धागा अपनी तरफ़ कीजिए और लास्ट के दो फंदे उल्टे। सात सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आ जाइएगा इसकी आठवीं सिलाई और उल्टी साइड पर। आठवीं सिलाई इसकी पूरी उल्टी बनेगी। नौवीं सिलाई है और सीधी साइड है। नौवीं सिलाई देखिएगा, दो फंदे उल्टे, एक और ये दो। अब आप धागा पीछे कीजिए और ये देखिए, एक, दो, तीन और ये चार। चार फंदे सीधे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ़ कीजिए और इस फंदे को लेंगे, इसको पलट के सीधा कर देंगे। पीछे की साइड से सिलाई डालेंगे और दो फंदे का एक फंदा कर देंगे। अब देखिए आगे दो फंदे सीधे, एक और ये दो। धागा अपनी तरफ़ और दो फंदे उल्टे, एक और ये दो। धागा पीछे, अब चार सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। धागा अपनी तरफ़ कीजिए, इस फंदे को लेंगे, पलट के इसको सीधा कर देंगे। पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक फंदा बना देंगे। तो देखिए यहाँ फंदा घटाया तो यहाँ वापस बढ़ गया। अब दो सीधे, एक और ये दो, लास्ट के दो फंदे उल्टे। नौ सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आ जाइएगा इसकी दसवीं सिलाई और उल्टी साइड पर। दसवीं सिलाई आप इसकी पूरी उल्टी बना लीजिए। दस सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आ जाइए इसकी ग्यारहवीं सिलाई और सीधी साइड पर। ये देखिएगा, दो फंदे उल्टे, एक और ये दो, धागा पीछे, देखिए एक, दो, तीन, चार और ये जाली वाला पाँच। इस तरह से आप पाँच फंदे सीधे बना लीजिए। फिर धागा अपनी तरफ कीजिए, इस फंदे को लेंगे और पलट के इसको सीधा कर देंगे। धागा अपनी तरफ रहे, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक फंदा सीधा कर देंगे। यहाँ फंदा घटाया तो यहाँ वापस बढ़ गया। अब एक सीधा, धागा अपनी तरफ और दो उल्टे। फिर अब धागा पीछे कीजिए और पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये देखिएगा चार और ये पाँच। धागा अपनी तरफ कीजिए, इस फंदे को लेंगे, पलट के इसको सीधा कर देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, पलट के सीधा करने से ये जो चैन होती है ये बिल्कुल सीधी बनती जाती है। धागा अपनी तरफ रहे, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक फंदा सीधा बना देंगे। यहाँ घटाया तो यहाँ जाली से बढ़ गया। अब एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ और लास्ट के दो फंदे उल्टे। ग्यारह सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आ जाइएगा बारहवीं सिलाई पर। बारहवीं सिलाई उल्टी साइड से आप पूरी उल्टी उल्टी बना लीजिए। बारह सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आ जाइएगा इसकी तेरहवीं सिलाई और सीधी साइड पर। तेरहवीं सिलाई पर देखिए दो फंदे उल्टे, एक और ये दो, धागा पीछे कीजिएगा और ये देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। छः फंदे सीधे बनाने के बाद धागा आप अपनी तरफ कीजिए, इस फंदे को लेंगे, पलट के इसको सीधा कर देंगे। धागा अपनी तरफ रहे, पीछे की साइड से दो फंदे में सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। ये देखिएगा, यहाँ हमने फंदा घटाया तो यहाँ पर बढ़ गया। इस तरह से देखिए ये चेन हमारी यहाँ पर आकर ख़त्म हो गई, क्योंकि जो इधर वाले फंदे थे वो हमारे सारे इधर बन चुके हैं। धागा आप अपनी तरफ कीजिए और दो फंदे उल्टे, एक और ये दो। धागा वापस पीछे कीजिए और ये देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये जाली वाला छः। छह फंदे सीधे बनाने के बाद आप धागा अपनी तरफ़ कीजिए, इस फंदे को लेंगे, पलट के इसको सीधा कर देंगे। पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। तो देखिए यहाँ घटाया तो यहाँ बढ़ गया और यहाँ पर आकर ये ख़त्म हो गया। धागा अपनी तरफ़ और लास्ट के दो फंदे उल्टे। तेरह सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं, चौदहवीं सिलाई इसकी पूरी उल्टी बनेगी। तो धागा अपनी तरफ़ करके आप इस सिलाई को उल्टा उल्टा बना लीजिए। इस तरह से देखिए फ्रेंड्स, चौदह सिलाइयों का ये डिज़ाइन है। जब आप यही चौदह चौदह सिलाइयाँ बार बार रिपीट करेंगे तो आपका डिज़ाइन इस तरह से बनता जाएगा। चलिए आपको एक बार फिर से इसे स्टार्ट करना बताती हूँ कि नेक्स्ट बार इसकी शुरुआत कैसे होगी। पहली सिलाई के जैसे ही बनाएँगे, देखिए दो फंदे उल्टे, धागा अपनी तरफ़ रहे, इस फंदे को लेंगे, पलट के इसको सीधा कर देंगे, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक फंदा सीधा बना देंगे इस तरह से। ये देखिएगा फ्रेंड्स, यहाँ हमने दो का एक किया है तो यहाँ हमने जाली से फंदा बढ़ा दिया है। अब छह फंदे सीधे देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। धागा अपनी तरफ़ कीजिए और दो फंदे उल्टे, धागा अपनी तरफ़ ही रहे, इस फंदे को लेंगे, पलट के इसको सीधा कर देंगे और पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक फंदा सीधा बना देंगे। ये देखिए यहाँ दो का एक किया तो यहाँ जाली से फंदा बढ़ गया। अब छह सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। धागा अपनी तरफ़ कीजिए और लास्ट के दो फंदे उल्टे। इस तरह से फ्रेंड्स देखिए इस डिजाइन की यहाँ से सेकंड बार की स्टार्टिंग हो गई है। तो इस तरह से आप जब बार बार यही चौदह चौदह सिलाइयाँ रिपीट करेंगे तो आपका ये बर्फी डिजाइन बनता चला जाएगा। फ्रेंड्स अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। फ्रेंड्स ये डिज़ाइन मैंने तीन प्लाई वाली ऊन से बनाया है। अगर आप तीन प्लाई वाली ऊन आपकी मार्केट में मिल जाती है तो अच्छी बात है, अगर नहीं मिलती है और आप अमेज़न से लेना चाहती हैं तो कुछ कलर्स के लिंक हमारे पास होते हैं, मैं उनका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, जिसमें आपको तीन प्लाई वाली ऊन और ओसवाल थ्री प्लाई वाली ऊन के मिलेंगे। आप लेना चाहें तो ले सकती हैं। Thank you.